एक बार फिर स्वागत है आपके प्यारे सी यूटूब चैनल मोहित पंडी क्लासेट पर फ्रेंड्स इन दिनों हम लोग कर रहे हैं फिजिक्स में इंपॉर्टेंट कुस्चन, क्लास 12 के लिए फिजिक्स के इंपॉर्टेंट कुस्चन लेकर आए हैं और इस स्रीज में हम लोग केवल long question की बात कर रहे हैं जो 5-5 नंबर के आते हैं प्यारे ठीक है तो अभी तक हम लोगों ने chapter number 1 से ले करके 9 तक के जितने भी पिछले 5 वर्सों से अभी तक paper में पूछे गए है question long question और आपके important derivation है उन सबको हमने कबर कर लिया है मात्र 3 वीडियो में जो की 10-10-12-12 मिनट के वीडियो होंगे ठीक है और आज इस वीडियो में हम लोग chapter number 10, 11, 12, 13 और 14 ये 5 chapter लेकर चलेंगे और आज पूरी book भाईया फिनिस हो जाएगी तो पूरे book में chapter number 1 से लेकर के 14 तक जितने भी long question है जो हमेशा board exam में आते रहते हैं हम वो question लेकर आते रहते हैं और आज इस वीडियो की साथ में आपके long question की series प्यारे खतम हो जाएगी और पहली बार अगर इस वीडियो में आए हैं वो पिछले जो हम 3 वीडियो upload किये हैं अगर वो आप लोगों अभी तक नहीं देखा है तो नीचे description box में आपको सभी वीडियो की link मिल जाएंगे प्यारे ओके तो आप लोग को भीडियो पहले वो देखना है ठीट चलिए आज हम सुरुआत करते हैं आज जो हमारा chapter रहेगा 10 11 12 13 14 ठीख है तो चलिए आज का हमारा प्यारा question है पहला साथ देखे तरंगागर किसे कहते हैं तो पहले तो आपको बताना रहेगा कि तरंगागर क्या ह होती है तरंगागर किसे कहते हैं हम लोग फिर आगे अभी खतम नहीं हुआ है प्यारे हाइगेंस के दितियक तरंगिकाओं का सिद्धांत लिखिए very very most important question है प्यारे अगर आप मॉडल पेपर उठा कर देखो न तो हर मॉडल पेपर में यह कुस्चन आपको जरूर नजर आ आने वाले फिरिंजों की चौड़ाई के लिए डबलू बराबर डी लैमडा अपॉन डी का निगमन कीजिए बहुत ही important question है प्यारे फिरिंजों की चौड़ाई का यह आपका बहुत ही important question है इसको हलके में मत लेना प्यारे 95% इसके chance रहते हैं इस question का आने का ठीक है तो triple star हम लोग देते हैं इस question को ओके तो यह भी आपका बहुत important question है आप question number 3 को हम देखते हैं question number 3 हमारा क्या बोल ला है प्यारे उससे number 3 हमारा कहता है कि प्रकास के विवर्तन से आप क्या समझते हैं तो पहले आपको बताना है कि प्रकास का विवर्तन क्या है जेलो थोड़ा इसको हम समझा देते हैं आपको देखिए अगर मान लो आप यह आपका यहाँ पे यह bulb है क्या है बल्ब है ठीक है और एक यहा बोद रखा हुआ है यह ठीक है और सामने आपका कोई मान लो परदा है ठीक है तो जब प्रकास है वो इससे आप जाएगी यह अच्छा इसे पहले यह जान लो कि अभी तक आप लोग को यह बताया गया होगा कि प्रकास सदयो सरल रेखा में चलती है मतला प्रकास मूरती न ठीक है और बात सही है तो चलिए अगर सही है तो देखते हैं अब इसमें उसको हम लोग लिंक कैसे करेंगे अगर यह बात सही है आप लोग मानते हैं कि प्रकास हमेशा सरल रेखा में चलती है तो अगर यहां बल्ब जल रहा है यह आपका कोई अवरोध है ठीक है मानलो यह दिवार है आपकी और यह यहाँ पर होल है तो जो प्रकास को जानना चाहिए वो इस तरीके जानने चाहिए यह यह और यह ठीक है तो यहाँ पर जो परदा लगा हुआ है तो इस परदे पर केवल इतने में यह आपके इतने में प्रकास आपको दिखाई देना चाहिए और यह इसके उपर और यहां पूरा यह अंधेरा होना चाहिए तो क्या यह होता है रियल लाइफ में यह होता है बिलकुल नहीं आप अगर देखेंगे तो आपको यह प्रकास कुछ फैली हुई नजर आएगी यह ठीक है मतलब प्रकास मुड़ जाती है तो प्रकास के मुड़ने की घटना को ही हम लोग विवरतन कहते हैं अगरेदी में डिफ्रेक्शन कहते हैं ठीक है तो प्रकास का विवरतन क्या है कुछ नहीं प्यारे प्रकास के मुड़ने की घटना को ही हम लोग विवरतन कहते हैं प्यारे अगर इसको देखना चाहो अगर इसका इस्पिरिमेंट करन तो अंधेरा रहता हो कोई source ना हो ठीक है बाहर से धूप पाने जुगाड होए ना बच्चा को नो ठीक अब क्या करिए कि उसमें कोई जहां की कोई लगी होगी ना विंडो लगी होगी ना तो विंडो को open करिए आप ठीक है तब दिखिए क्या होगा विंडो मानलो यह आपकी लगी हुई है यहां पर यह ठीक है अब आप जब विंडो को open किये जब आपने विंडो को open किया तो विंडो के सामने वाली दिवार पे जितनी बड़ी विंडो है केवल उतने पे ही प्रकास पढ़ना चाहिए बाकी पूरे रूम में अंधेरा होना चाहिए तो क्या ऐसा होता है नहीं होता पूरे कमरे में बहुत ज्यादा नहीं हलका हलका उजाला हो जाता है लाइट पूरे कमरे में फैल जाती है तो बस इसी से आप समझ सकते हैं इतना विवरतन कहते हैं बताइए कुछ किलियर हुआ पल्ले पड़ा अब इतना लिखने स्काब नहीं होगा आप नोर्स बनाए होंगे उसमें से पढ़ लिजिएगा लेकिन हाँ पतली जहरी से प्रकास के विवरतन के कारण प्राप्त विवरतन प्रारूप की ब्याख्या कीजिए यह आपको एक्स्प्लेन करना है काफी बड़ा करीब एक से दो पेज में है इसकी इस प्लेन ठीक है तो इसको आप लोग पढ़कर जरूर जाएगा चलिए और बहुत इंप दिखते हें कुछा नंबर फोर हमारा कह रहा है प्रकास वैदुत प्रभाव से आप क्या समझते हैं आइंस्टीन के प्रकास समीकरण को दिशिवरत्पन किजिए तो प्यारें प्रकास के वैदूत प्रभाव से आप लोग क्या समझते हैं तो देखो प्यादे जब हम किसी धात उपर या ऐसे समझो कि धात उपर प्रकास के आपतित होने से उस धात उसे इलेक्ट्रान के उत्सर्जन होने की घटना को हम लोग प्रकास वैदुत प्रभाव कहते हैं क्या कि धातुओं पर धातुओं पर प्रकास की आप्तित होने से इलेक्ट्रान के उत्सर्जन होने की घटना को प्रकास वैदुत प्रभाव कहते हैं क्लियर है तो यह कॉंसर्प्ट क्लियर हो गया अब आगे देखो आइंस्टीन के प्रकास वैदुत समी करण को व्यूत्पन कीजिए अब यह आप लोग फॉर्मूला देखे होंगे कभी न कभी गलती से जरूर देखे होंगे क्या हाफ एम वी मैक्स स्क्वाइर इक्वल टू यह होता है आपका एच निव माइनेस निव नॉट ठीक है यह फॉर्मूला आपका आइंस्टीन का प्रकास वैदुत समीकरण का फॉर्मूला है तो इसको आपको ड्राइब करना है बहुत छोटा है काफी ज़्यादा बड़ा नहीं है एक पेज में हो जाएगा ठीक है तो भीया पांस नंबर की कुस्षन है तो आप जार लाइन लिखने थोड़े काम बनेगा कुछ तो भीय का प्रकास वैदुत समीकरण है इसको आपको ड्राइब करना है व्यूत्पन करना है किलियर है कुस्षन समय में आ गया आगे देखिए अब चलते हैं हम लोग कुस्षन नंबर फाइब की तरफ कुस्षन नंबर फाइब हमारा कह रहा है रदर फोड की परमाड माडल की व्य लेकिजिए तो भाइया रदर फोड ने ये सायद उन्नीज अठारा सो एक में एकडम कीलियर नहीं है प्यारे अप लोग एक बार देख लीजिए गा रदर फोड ने नियम दिया था जो आपका परमाड माडल है तो उस परमाड माडल की आपको व्याख्या करनी है ओके और उसमें लेकिन कुछ कमियां भी थी उस कमियों को भी आपको बताना है कह रहा है ना इनकी कमियों का उलेक किजी तो तीन-चार पॉइंट में आपका ये परमार माडल कीलियर हो जाएगा और तीन-चार पॉइंट में आपका कमी जो है उनकी वो कर देना मतलब दो-तीन-चार प प्यारे अपनी कुछ नमबर सिक्स की तरफ कहरा है हाइड्रोजन परमाण के लिए उर्जा अस्तर आरे खिंचिये तथा इस्पेक्ट्रिमी रेखाओं की लाइमन बामर तथा पास्चन स्रेंडियों की उत्पत्त कीजिए वह यह बहुत इंपॉर्टेंट कुछन है बहुत ब पाचोस रेडि को आप लोग पढ़कर जाएंगे यहाँ पर हमने क्यों तीन ही लिखी लेकिन आपको ब्रैकट और फूंड इस रेडियों को भी पढ़कर जाना है और 95 प्लस परसेंट सांस है इस कुछन को आने का ठीक है अब देखिए इनका जो फार्मुला आता है वो क्य है जिसे इनकी उत्पत्ति को समझाईए तो पूरा हम जो थेओरी है उसको इस्प्ले नहीं करेंगे हाँ ठीक है लेकिन थोड़ा हिंट दे रहा हूं इनका फार्मुला आता है आपका वन अपन लेम्डा इक्वल टू आर वन अपन वन स्क्वायर माइनस वन अपन यन यह ओमुला होता है किसका लाईमन और पांच लाईमन बामर पास्चन ब्रे करत और फूंड तो अगर लाईमन ज्रेंड़ी की बात कि जाएगी तो यह फर्मुला और अगर वामर्स रेंड़ी की बात की जाएगी तो जहां one square है यहां पर केवल आपको two square कर देना और सब वही रहेगा अगर पास्चन की बात आएगी तो पास्चन में जहां पर वन का स्क्वाइर है वहां थिरी का स्क्वाइर हो जाएगा ब्रैकट की बात आएगी तो यहां पर किवल फोर का स्क्वाइर कर देना और लास्ट में अगर फुंड स्रेडी की बात आएगी तो जहां पे 1 का स्क्वायर है वहां 5 का स्क्वायर कर देना बाकी फार्मूला सेम ठीक है किलियर है तो ये पांचों सेनेडिया आप लोग भाईया पढ़ कर जाएंगे हम इसको हटा रहे हैं ठीक है चलिए अब हम बात करते हैं आपका कुछ नंबर सेबन तो कुछ नंबर सेबन हमारा क्या कह रहा है बंधन उर्जा वक्र बनाईए तथा इसके आधार पर नाभिकिये विखंडन और नाभिकिये सनलैन को समझाईए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कुछन है प्यारे नाभिक ये विखंडन और नाभिकिये सनलैन को आपको समझाना है ठीक है तो कुछ इसमें थेओरेट का लिए कुछ लेंग्वेज के वल आपको करना है मैथमेटिकल है नहीं तो आप बहुत ही बढ़ियां से इसको पढ़कर के समझा सकते हैं चलिए लास्ट कुछन है ये आपका पियन संध डायोड पियन जंग्सन जानते हो ना नाम सुने हो गए विद्धुधारा प्रवाह की व्याख्या कीजिए चलिए बहुत इंपॉर्टेंट कुछन है प्यारे बहुत इंपॉर्टेंट आप माडल पेपर उठा कर देख लिए कुछन ये आपको नजर जरूर तो देखिए आपको क्या करना है पियन संध डायोड में विद्धुधारा प्रवाह की व्याख्या करनी है तो इसमें देखो अगर हम बैटरी लें कोई बैटरी लें तो जो आपका पियन जंग्सन है पियन संध डायोड पियन संध डायोड को इस डायोड को हम लोग बैटर से दो तरीके से जोड सकते हैं ये बात आप लोग जानते हैं ठीक है अब दो तरीके से कैसे जोड़ेंगे देखिएगा मैं थोड़ा सा समझा दे रहा हूं प्यारे ये कुश्चन मान लो प्यिदीती किसकी होती है मैं अधिकतव अधिटा की हिंदी में कहते हैं कोंटर ठीक है कोटर कोटर कब लिए इसमें ईलेक्ट्राण कोन होता है इसमें ओ विया यहाँ पर विया आपका ध्यान का है सर यह क्या घर रहो विया इसमें इलेक्ट्राउन होते है इसको डाट डाट से ठीक है यह आपका पी टाइप और यह यंटाइप और यह है आपका पी अन जंक्सन, क्या है, पी अन जंक्सन, पी अन, ये पी अन जंक्सन होता है, ठीक है, अब अगर हम इसको देखें, तो P हमारा क्या होता है, पॉजिटिव, ठीक है, ये हमारा पॉजिटिव रहेगा, और ये इलेक्ट्रॉन हमारा नेगेटिव, चलिए, अब हम इसको बैट बैटरी से जोड़ते हैं अब यह और बैटरी में यह आपका प्लस है यह माइनस है तो देखेगा आप दो तरीके से कैसे जोड़ेगा यह आपका PN जंग्सन है ठीक पी अन्जंग्सन डायोड, पी अन्जंधि डायोड, ठीक है, अब जब हम पी अन्जंधि डायोड को बैटरी के, ऐसे नहीं समझो, जब हम पी अन्जंधि डायोड में P टाइप को हम बैटरी के प्लस से, ये P टाइप है ना, तो P टाइप को जब हम बैटरी के प्लस से, ये सिरा है ना से जब जोडेंगे तब हम इस कंडिशन को बोलेंगे अग्र अभीनाती क्या बोलेंगे अग्र अभीनाती ठीक है और अगर हम क्या करें इसी पी को अगर हम माइनस से जोड़ दें तब क्या होगा तो देखेगा क्या होगा अब हम बैटरिया भाईया बदल दे रहे है अब इधर माइनस कर दे रहे हैं यह माइनस और यह प्लस जब पी टाइप को बैटरी के माइनस से यह रेड़ातमक सिरा से जब हम जोड़ेंगे तब इस कंडिशन को हम लोग पस्च अभीनत कहते हैं बस इन दोनों का आप लोग ऐसे फिगर बनाना नोट्स बनाए होगे न बस मैं किवल थोड़ा सा हिंड दे रहा हूँ इनका आप लोग फिगर बनाएंगे और बढ़िया से इसको इस्प्लेन कर देंगे पूरा पांच का पांच नंबर पई हो बच्चा पूरा पांच का पांच पई हो प्यारे तो यह आपके आठ कुशन कंपलिट हुए अब इन का स्क्रिंशॉट लो चलिए यह आपकी तीन कुश्चन और आगे हैं प्यारे फ्यारे कुश्चन नंबर नाइन है आपका पियन संध्य डायोडों का परियोग करते हुए पूर्ण तरंग दिश्टकारी का परिपत खींच कर इसकी कारविधी समझाईए ठीक हैं और सेम ऐस कुश्चन है जिसमें क्या रहेगा अर्ध तरंग दिश्टकारी तो अर्ध तरंग दिश्टकारी और पूर्ण दिश्टकारी इन दोनों कुश्चनों को आप लोग बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से पढ़कर समझ कर जाएंगे प्यारे फेपर देने ठीक है अब टेन भ कारी को आपको समझाना है एक में अर्ध तरंग दिश्टकारी को और आज का लास्ट कुश्चन है आपका उड़्जाबेंड के आधार पर चालक अर्ध चालकों में अंतरस पस्ट की जिए तो बहुत इंपोर्टेंट कुश्चन है प्यारे ठिक है इसको याद करने सापका जानगें से शाट कुस्चन जो बंटा है दो नंबर वाला वो ऐसे पूछ लेता है कि चालक क्या है अर्ध चालक परीभाषित कीजिए चालक की परिभासा बताई अर्ध चालक क्या होता है तो इनसे स्ब्सक्रीन भी आपका तयार हो जाएगा और इसमें कोई स्पार्मृव्य है mathematical तो है नहीं कुछ फार्मुला आर्मुला तो आपको ड्राइब नहीं करना है तो बस तो अच्छे से दो चार बार देख लेंगे न ध्यान से बस बढ़ियां से किलियर हो जाएगा प्यारे ठीक है तो अब मैं साइड हो रहा हूं इस पूरे का एक साथ आप लोग स्किन सौ 14 तक जितने भी most important question थे हम लोग ने कबर कर लिया आज पूरी बुक आपकी finish हुई ओके अब अगर देखा जाएगा आप लोग की demand होगी तो हम एक series और लेकर आएंगे इसके बाद में important numerical की ठीक है उसमें आपको chapter number 1 से लेकर chapter number 15 तक जितने भी important numerical हैं पिछले 4-5 सालों से उन सभी numerical को आपके सामने हम लेकर आएंगे प्यारे और आपको धीर सारी practice कराई जाएगे ठीक है जिससे क्या होगा board exam में बैठ होगे तो मज़ा आ जाएगा प्यारे और 70 में से 25 तो किसी कमान नहीं है तो बस आज का वीडियो हमारा यहीं तक था अगर वीडियो अच्छा बीडियो में बबाई